Hello friend, welcome to my channel. आज मैं गुलाब की पंखुड़ियों का उपटन बताने जा रही हूँ। उपटन स्किन की लगभग सभी प्रॉब्लम को दूर करने के साथ ही उसकी हेल्थ और खूबसूरती बरकरार रखने में बहुत असरदार होता है। खूबसूरत दिखने की चाह हर किसी को होती है। सभी चाहते हैं कि उनकी त्वचा खिली खिली लगे, लेकिन यह हर वक्त संभव नहीं होता। मेकअप और क्रीम से त्वचा में चमक आती है, लेकिन बस कुछ घंटों के लिए। वहीं कई तरह के हर्बल आयुर्वेदिक और ऑर्गेनिक क्रीम face pack और फेस वॉश बाज़ार में उपलब्ध होते हैं। अगर लेकिन हम कुछ घरेलू face pack का इस्तेमाल करते हैं तो हमें साइड इफ़ेक्ट का डर नहीं रहता है। तो आइए हम गुलाब की पंखुड़ियों से face pack बनाते हैं। इसके लिए आपको कुछ गुलाब की पंखुड़ियों की ज़रूरत पड़ेगी और दो चम्मच चंदन पाउडर, साथ ही दो चम्मच दूध। इन सभी सामग्रियों को मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लें। अब इस मिश्रण को चेहरे पर लगाकर थोड़ी देर सूखने दें। फिर इसे ठंडे पानी से धो लें। आप इसे हफ़्ते में दो बार लगा सकते हैं। गुलाब न सिर्फ़ एक खूबसूरत फल फूल है, बल्कि यह आपकी खूबसूरती में भी चार चाँद लगाता है। इसकी खूबसूरत पंखुड़ियाँ आपकी त्वचा में चमक ला सकती हैं। इन पंखुड़ियों में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो त्वचा को जवां और मुलायम बनाते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद विटामिन और अन्य पोषक तत्व त्वचा को हाइड्रेट करते हैं, साथ ही रंग को निखारते भी हैं। वहीं दूध स्किन टोनर की तरह काम करता है और चेहरे की रूखी व बेजान त्वचा को नष्ट कर देता है। इसमें मौजूद लैक्टिक एसिड त्वचा की चमक बरकरार रखता है। आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप अपनी स्किन पर कोई भी उबटन या face pack लगाते हैं तो लगाने से पहले ध्यान रहे कि आप फेस को या जहाँ भी आप जिस स्किन पर यूज़ कर सक, करते हैं उस उपटन को, उस स्किन को बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लें, ताकि आप जो भी face pack या उपटन लगाएँ, वह आपको पूरी तरह से फ़ायदा दे सके। स्किन को साफ़ करके लगाने से पोर्स ओपन होंगे और पैक स्किन पर ज़्यादा असर करेगा। तो फ्रेंड, आप इस गुलाब के पंखुड़ियों का पैक ज़रूर बनाकर देखें, यह आपको बहुत ही फ़ायदा देगा और आपकी त्वचा बहुत ही सुंदर बनेगी। तो फ्रेंड, और भी इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ।